Good evening and welcome to Budding Teachers Guide. Uttarakhand Open University के winter session 2020 की परीक्षाएं फरवरी 2021 को प्रस्तावित की गई हैं, प्रपोज की गई हैं। इसकी information आज सुबह मैंने अपने फेसबुक पेज पे दी थी। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं इस पोस्ट में दे दूँगी। इसके कुछ important इंस्ट्रक्शंस आए हैं, उसको ध्यान से एक बार देख लेते हैं। सबसे पहला, केवल सितंबर 2020 की परीक्षा से संबंधित प्रोन्नत किए गए परीक्षार्थी जो अपने प्राप्तांकों से संतुष्ट नहीं हैं, वह परीक्षार्थी किसी भी प्रश्न पत्र या समस्त प्रश्न पत्रों में सुधार परीक्षा देने हेतु आवेदन कर सकते हैं। अभी सितंबर एग्ज़ाम के रिज़ल्ट अनाउंस हो रहे हैं। अगर उन प्राप्तांकों से आप संतुष्ट नहीं हैं, मार्क्स से आप संतुष्ट नहीं हैं, तो आप किसी भी प्रश्न पत्र या फिर सभी प्रश्न पत्रों के लिए इम्प्रूवमेंट परीक्षा देने हेतु आवेदन कर सकते हैं। उन सभी के लिए आप इम्प्रूवमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक important इंस्ट्रक्शन ये है इसमें कि प्रोन्नत परीक्षार्थियों के अतिरिक्त अन्य परीक्षार्थियों के लिए सुधार परीक्षा के पूर्व नियम ही लागू होंगे। प्रोन्नत परीक्षार्थियों के अतिरिक्त अगर आप परीक्षार्थी हैं तो उसमें नियम ये है कि सुधार परीक्षा का नियम ये कहता है कि अगर आप सुधार परीक्षा देना चाहते हैं तो किसी भी दो प्रश्न पत्रों के लिए आप सुधार परीक्षा दे सकते हैं। मान लीजिए आपके मास्टर्स में 4 पेपर हैं तो 4 में से केवल आप 2 ही पेपर का इम्प्रूवमेंट दे पाएंगे। नंबर 2, उपरोक्त परीक्षा के लिए back form एवं सुधार परीक्षा आवेदन विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर केवल ऑनलाइन प्रक्रिया से भरे जाने हेतु उपलब्ध हैं। इसका पूरा प्रोसेस ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन ही आपको इसके लिए आवेदन करना पड़ेगा और इसका लिंक 21 december को एक्टिवेट हो जाएगा। संबंधित फॉर्म जमा न किए जाने पर परीक्षार्थी को किसी भी दशा में परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर आपने ये form fill नहीं किया होगा तो आपको एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। नंबर 4, विश्वविद्यालय वेबसाइट में परीक्षा केंद्रों की सूची जारी की जा रही है। परीक्षार्थी इनमें से कोई भी शहर परीक्षा हेतु चुन सकते हैं, जिसका उल्लेख उन्हें संबंधित online form में करना अवश्य होगा। नीचे एक अटैचमेंट दिया है, उसमें आपके एग्ज़ाम सेंटर की डिटेल है। जो एग्ज़ाम सेंटर बनाए गए हैं, 64 एग्ज़ाम सेंटर हैं, उनमें से किसी एक को आपको चूज़ करना है इसमें। नंबर 5, बैक परीक्षा आवेदन व सुधार परीक्षा आवेदन जमा करने की तिथि निम्नवत है। इसकी प्रारंभ तिथि 21 december 2020 है और इसकी अंतिम तिथि लास्ट डेट 15 जनवरी 2021 है। 6, परीक्षा केंद्र शहर का नाम परिवर्तन करने की अंतिम तिथि 15 जनवरी है। परीक्षा केंद्र शहर परिवर्तन करने हेतु online link को OTP password से जोड़ा गया है। परीक्षार्थी के मोबाइल में SMS एक पासवर्ड आएगा और उस पासवर्ड को अंकित करने के बाद ही online link के माध्यम से आप अपना परीक्षा केंद्र शहर बदल सकेंगे।
नंबर 7, प्रवेश पत्र जारी होने के उपरांत विशेष परिस्थिति जैसे कि मेडिकल प्रॉब्लम व स्थानांतरण में यदि परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र परिवर्तन करना चाहता है तो वो विश्वविद्यालय नियमानुसार ₹500 500 रुपये शुल्क जमा करेंगे। वह परिस्थितियों से संबंधित प्रपत्रों आदि को जमा करने के उपरांत विश्वविद्यालय द्वारा ही परीक्षा केंद्र परिवर्तन किया जा सकेगा। अगर कोई इमरजेंसी आ गई है, मेडिकल प्रॉब्लम हो गई है या आपका ट्रांसफ़र हो गया, तो ऐसी स्थिति में आप अपना परीक्षा केंद्र चेंज कर सकते हैं। ये परीक्षा पत्र जारी होने के बाद की बात है और ऐसे में आपको 500 रुपये का शुल्क जमा करना होगा और उसके साथ इनका डॉक्यूमेंट या प्रूफ आपको यूनिवर्सिटी में दिखाना पड़ेगा, उसी के बाद ही आपका ये चेंज हो पाएगा। 8, कोविड-19 महामारी के कारण केवल अंतिम वर्ष और सेमेस्टर के जो परीक्षार्थी सितंबर 2020 परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो पाए हैं, उन परीक्षार्थियों को पूर्व में दी गई परीक्षा शुल्क राशि में ही समायोजित कर केवल आगामी परीक्षा में बैक परीक्षा के रूप में परीक्षा देने हेतु सम्मिलित किया जाएगा। अगर आपने सितंबर वाला एग्ज़ाम नहीं दिया है तो आपको अलग से बैक फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो एग्ज़ाम फ़ीस था वो आगे इसी में एडजस्ट कर दिया जाएगा। लेकिन आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब एडमिट कार्ड आएगा तो आपने चेक करना है आपका एडमिट कार्ड जनरेट हुआ है या नहीं। अगर आपका एडमिट कार्ड जनरेट नहीं हुआ होगा तो आपको फ़ौरन ही यूनिवर्सिटी में इसकी सूचना देनी होगी। और नीचे अटैचमेंट में ये एग्ज़ाम सेंटर डिटेल दी गई है, आप अपने पास वाले एग्ज़ाम सेंटर बैक फॉर्म या improvement form में फ़िल कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।